Hello everyone, welcome to foundation classes by Amit. देखिए भाई, आपकी ये लेटेस्ट न्यूज़ है, आपको शायद मिल भी गई होगी, जो कि आपकी HTET से रिलेटेड है। आपका जो HTET है उसको लाइफ टाइम के लिए वैलिड कर दिया गया है, जैसा कि आपका CTET को वैलिड किया गया था उसी तरीके से। लेकिन सबसे बड़ा जो डाउट है वो इस बात को लेके है कि किन का लाइफ टाइम हुआ है और किन किन को दोबारा देना पड़ेगा, उस बात को लेके डाउट है। तो आपका ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन है, ये जो है आपके सामने, ये ऑफिशियल वेबसाइट से ही मैंने डाउनलोड किया है। तो एक बार इसकी एक एक चीज़ को हम अच्छे से समझ लेते हैं, देख लेते हैं, ताकि जो भी आपके डाउट हैं वो क्लियर हो जाएं। और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। इस चैनल पर आपको बेस्ट और ऑथेंटिक जो मटेरियल होगा, जो न्यूज़ होगी, वही प्रोवाइड करवाई जाएगी। चलिए आते हैं हमारे टॉपिक के ऊपर। तो देखिए आप, हम कंप्लीटली इसको पढ़ेंगे कि the state government has decided to extend the validity period of certificate pertaining to passing of state teacher eligibility test, यानी कि आपका HTET Haryana teacher eligibility test for life time. यानी कि यहां पे बोला गया है कि जो आपकी गवर्नमेंट है उसने डिसाइड किया है कि आपकी जो HTET की जो सर्टिफिकेट है ना, उसको लाइफ टाइम के लिए वैलिड कर दिया जाए। तो ये तो आपका कंफर्म हो गया है कि लाइफ टाइम के लिए आपकी जो वैलिडिटी है वो आपकी बन चुकी है। अब इन्होंने आगे भी लिखा कि further it is also decided that the state teacher eligibility जो टेस्ट है, यानी कि आपका हरियाणा टीचर एलिजिबिलिटी जो टेस्ट है, उसकी certificate expired on the date of this notification will be treated as valid for the advertisements issued for the recruitment of teachers after issuance of this notification. अब इसमें यह बोला गया है कि आज आपकी 6 तारीख है, आपकी 6 अगस्त है, आज 6 अगस्त को आपका ये नोटिफिकेशन आया है। तो अगर आज की डेट में यानी 6 तारीख को अगर किसी का HTET की जो सर्टिफिकेट है वो आपकी एक्सपायर होती है तो वो आपकी एक्सपायर नहीं मानी जाएगी। आगे आने वाली जो भी आपकी वैकेंसीज होंगी उनके अंदर वो वैलिड होगा। ठीक है, ये बात यहां पे बोली गई है। अब डाउट ये उठता है, अगर किसी का 5 तारीख को एक्सपायर हो गया हो, अगर किसी का एक महीने पहले एक्सपायर हो गया हो, अगर किसी का एक साल पहले एक्सपायर हो गया हो, तो वो आपके एक्सपायर हो चुके हैं, उनको दोबारा ही देना होगा। ठीक है, सेकंड नंबर चीज, अगर किसी ने मान लो 2 साल पहले ही दिया था तो उसका तो अभी एक्सपायर नहीं हुआ है, तो उसका लाइफ टाइम के लिए आपका हो गया है। लेकिन कहने का मतलब क्या है कि आज की तारीख को, यानी कि आज आपका 6 अगस्त है, अगर आज की डेट में किसी का एक्सपायर होता है ना, तो वो आपका एक्सपायर नहीं माना जाएगा। आज से पहले जिसका एक्सपायर हो चुका उनका एक्सपायर हो चुका है, उनको फिर से देना है। ठीक है, और जिनकी वैलिडिटी बची हुई है, मान लो किसी ने लास्ट ईयर दिया था तो उसकी तो अभी वैलिडिटी बची हुई है, तो उसका अपने आप आपका लाइफ टाइम के लिए वैलिड हो गया।
ठीक है, बात यहां पे सिर्फ और सिर्फ एक्सपायर होने वालों की है कि जिसका आज से पहले एक्सपायर हो गया उसका एक्सपायर हो चुका है, उनको फिर से ही देना पड़ेगा, फिर उनका लाइफ टाइम के लिए वैलिड माना जाएगा। ठीक है, समझ में आ गई बात, मैंने आपको समझाया है। देखो मानो आप ऐसा मानो कि कल आपका पांच अगस्त था, आज आपकी छह है ना, तो मान लो कल ही किसी का एक्सपायर हुआ है, तो नॉर्मल सी बात है एक्सपायर हो चुका, उसका कुछ भी नहीं हो सकता है। छह तारीख को यानी कि आज की डेट में अगर किसी का एक्सपायर हुआ है ना, तो उसको एक्सपायर नहीं माना जाएगा, वो आपका लाइफ टाइम के लिए वैलिड होगा और आगे आने वाले सभी वैकेंसीज के अंदर उसको वैलिड माना जाएगा। ये बात आपकी इसके अंदर गिवन है। ठीक है, इसका जो हिंदी वर्जन है वो भी मैंने लिख दिया है, अगर किसी को पढ़ने में डाउट हो तो आप इसको भी रीड कर सकते हैं। देखिए मैं पढ़ के भी आपको बता देता हूं कि राज्य सरकार ने राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि हरियाणा शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण करने के प्रमाण पत्रों की जो वैधता है उसकी अवधि को जीवन भर के लिए बढ़ाने का निर्णय लिया है। इसके अतिरिक्त देखिए ये वाली बात, इसके अतिरिक्त यह भी निर्णय लिया गया है कि इस अधिसूचना की तारीख को समाप्त हो चुके, देख रहे हो आप, आज छह है ना आपके छह अगस्त, और आपके छह अगस्त को ही ये नोटिफिकेशन आई है जो आपको अभी मैं आपको दिखाई है ना ये वाली, तो अधिसूचना की तारीख को समाप्त हो चुके राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा, हरियाणा शिक्षक पात्रता परीक्षा प्रमाण पत्रों को इस अधिसूचना के जारी होने के बाद जारी किए गए शिक्षक भर्ती विज्ञापनों के लिए आपका वैध माना जाएगा। ठीक है, तो आपका इंग्लिश वर्जन भी मैंने आपको बता दिया, हिंदी वर्जन भी मैंने आपको बता दिया है। तो आप इस बात को अच्छे से समझेंगे कि आज से पहले अगर किसी का एक्सपायर हो चुका है तो वो एक्सपायर हो चुका, उनको फिर से ही देना पड़ेगा, तभी उनकी आगे के समय में वो वैलिडिटी लाइफ टाइम होगी। लेकिन अगर किसी का आज छह तारीख की डेट में अगर एक्सपायर हुआ है तो वो एक्सपायर नहीं माना जाएगा, वो आपका वैलिड रहेगा। ठीक है, और जिनकी वैलिडिटी बची हुई है वो तो सीधा सिंपल सा है, उनका लाइफ टाइम के लिए वैलिड हो गया है। ठीक है, तो ये आपकी इंफॉर्मेशन थी। अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। HTET की प्रिपरेशन, आपके डिफरेंट डिफरेंट पीआरटी के एग्जाम्स की प्रिपरेशन इस चैनल पर आपको बेस्ट और ऑथेंटिक मटेरियल के साथ ही करवाई जाएगी। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। Thank you.